हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है बिहार करंट अफेयर्स का सेट नंबर फोर। तो सेट नंबर फोर में आप सबका स्वागत है। इससे पहले तीन सेट आए थे, आ, तीन सेट में हम सब दस दस क्वेश्चन डिस्कस करते थे, पर सेट फोर से प्रश्नों की संख्या में बढ़ोतरी की गई है और अब प्रश्न की संख्या हो चुकी है दस से बीस, यानी हम सब सेट फोर से डेली बीस करंट अफेयर्स देखेंगे बिहार के, ताकि एक करंट अफेयर्स का एक पूरा पैकेज तैयार हो जाए आपके एग्जाम से पहले और आप आसानी से हर एक क्वेश्चन का जवाब देने के लिए कैपेबल हो। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। पर इससे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है राइट टाइम पे मिले और आपकी पढ़ाई पूरी हो सके। ठीक है, सब्सक्राइब करने से यही होता है। चलिए शुरुआत करते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट है सब्सक्राइब करना, तो प्लीज़ कर दें। बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है कि वीडियो बनाने में, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और कंटेंट को देखकर सब्सक्राइब करें, ऐसे नहीं। ठीक है, चलिए फर्स्ट नंबर देखते हैं हम सब। हाल ही में बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री ने निपुण बिहार योजना लॉन्च की है। यह योजना किस कक्षा के बच्चों के लिए है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर कक्षा पाँच से आठ, दूसरा है कक्षा नौ से बारह, तीसरा है कक्षा पाँच से सात और चौथा है कक्षा एक से तीन। तो पहला का आंसर हो जाएगा आपका फोर नंबर, कक्षा एक से तीन। ठीक है, तो निपुण बिहार योजना कक्षा एक से तीन के बच्चों के लिए है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं हम सब। बिहार ने किस वर्ष तक कार्बन न्यूट्रल स्टेट बनने का लक्ष्य रखा है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 2030, दूसरा है 2040, तीसरा है 2050 और चौथा है 2060। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा दो का दूसरा नंबर 2040। ठीक है, तो हम सब 2040 में बिहार जो है वो कार्बन न्यूट्रल स्टेट बन सकता है। ठीक है, और इंडिया 2070 तक बोला है, जैसा कि आप सबको पता है हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी बोलकर आए थे 2070 तक। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, गांव कस्बा का नक्शा ऑनलाइन उपलब्ध कराने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? आपका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर झारखंड, दूसरा मध्य प्रदेश, तीसरा बिहार और चौथा राजस्थान। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा तीसरा का तीसरा नंबर बिहार। ठीक है, तो गांव कस्बा का नक्शा ऑनलाइन उपलब्ध कराने में देश का पहला राज्य बन गया है हमारा बिहार। ठीक है, चलिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए चौथा प्रश्न है, आठ सितंबर 2022 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहां देश के सबसे बड़े रबर डैम का लोकार्पण किया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर दरभंगा, दूसरा सारण, तीसरा भागलपुर और चौथा गया। यह डैम फल्गु नदी पर बना है, तो फल्गु रिलेटेड विद गया, तो चौथा का आंसर हो जाएगा चार नंबर गया। ठीक है, तो गया में फल्गु नदी पर रबर डैम बनाया गया है, जिसका लोकार्पण, जिसका उद्घाटन हमारे माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने 8 सितंबर 2022 को किया। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो चौथा का आंसर हो गया चौथा गया। पांचवा क्वेश्चन है, नील गायों का शोध संस्था की स्थापना बिहार के किस जिले में की जाएगी? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर डुमराव बक्सर, दूसरा सारण, तीसरा बांका, चौथा भोजपुर, जिसको आरा बोलते हैं। तो पांच का सही आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट नंबर डुमराव बक्सर। बक्सर में नील गायों का शोध संस्था की स्थापना की जाएगी बिहार सरकार के द्वारा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए सिक्स नंबर हम सब देखते हैं। किस राज्य सरकार ने छात्रों के बस्तों का बोझ कम करने के लिए स्कूलों में नो बैग डे की शुरुआत की है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर राजस्थान, दूसरा मध्य प्रदेश, तीसरा असम और चौथा बिहार। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा आपका छह का चार नंबर बिहार, ठीक है। तो Bihar is the right answer. चलिए बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की ओर। एक मिनट वेट करेंगे, आपके स्क्रीन पे अब प्रश्न आएगा। हाँ, तो इसका हो गया सिक्स का फोर नंबर बिहार। अब सातवां प्रश्न देखते हैं, बिहार के कितने जिलों में मखाना विकास योजना चलाई जाएंगी? तो इसका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर तेरह जिला, दूसरा पंद्रह जिला, तीसरा ग्यारह जिला और चौथा ग्यारह जिला। तो दो बार ग्यारह जिला आ गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेवन का फोर नंबर ग्यारह जिला, ठीक है, या तीसरा नंबर भी दे सकते हैं, यानी ग्यारह जिला इसका राइट आंसर है। मैं फोर को मार्क कर देता हूं। चलिए आठवां प्रश्न देखते हैं, वाहन स्क्रैपिंग नीति के तहत निजी वाहनों की खरीद पर बिहार सरकार कितने प्रतिशत टैक्स में छूट देगी? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर तीस परसेंट, दूसरा पच्चीस परसेंट, तीसरा छब्बीस परसेंट और चौथा इकतीस परसेंट। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा आठ का सेकेंड नंबर पच्चीस परसेंट, ठीक है। तो बिहार सरकार पच्चीस परसेंट छूट देगी। चलिए बढ़ते हैं नौवें प्रश्न की ओर। नाइन नंबर क्वेश्चन है, बिहार के कितने प्राथमिक कृषि साख समिति का कंप्यूटीकरण किया जा रहा है? ठीक है, तो कंप्यूटीकरण का मतलब क्या हो गया, आ, इसको ऑनलाइन किया जा रहा है। तो फर्स्ट है नौ हजार दो सौ पच्चीस, दूसरा आठ हजार चार सौ तिरसठ, तीसरा आठ हजार पाँच सौ तिरसठ, चौथा है नौ हजार चार सौ छियालीस। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा नौ का सेकेंड नंबर आठ हजार चार सौ तिरसठ, ठीक है। तो इतने प्राथमिक कृषि साख का ऑनलाइन किया जा रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए टेन नंबर देखते हैं, गर्भवती महिलाओं की देखभाल एवं चिकित्सीय सलाह उपलब्ध कराने के लिए बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने कौन सा ऐप जारी किया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर फिलो पोर्टल, दूसरा गृह दर्शन ऐप, तीसरा संजीवनी ऐप, चौथा वंडर ऐप। तो दस का सही आंसर हो जाएगा आपका फोर नंबर वंडर ऐप, ठीक है। और ये बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी किया गया है, इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं ग्यारहवें प्रश्न की ओर, क्योंकि आज हम सबको बीस प्रश्न देखना है टोटल। पहले हम सब दस प्रश्न देखते थे, पर हम सबको अब बीस प्रश्न करना है, ठीक है। ग्यारहवां प्रश्न हम सब देखते हैं, बिहार में बिजली खपत का दस परसेंट सोलर ऊर्जा से प्राप्त करने का लक्ष्य बिहार सरकार का किस वर्ष तक है? आपके ऑप्शन है दो हज़ार चौबीस पहला ऑप्शन है, दूसरा है दो हज़ार अट्ठाईस, तीसरा है दो हज़ार तेईस और चौथा है दो हज़ार सत्ताईस। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा इलेवेंथ का थर्ड नंबर दो हज़ार तेईस, ठीक है। तो बिहार में बिजली खपत का 10 परसेंट हम सब सोलर ऊर्जा से प्राप्त करने का लक्ष्य 2023 तक रखे हैं। और ये इंपॉर्टेंट भी हो जाता है क्योंकि इसमें एक तो कार्बन का परसेंट बढ़ेगा नहीं, क्योंकि कार्बन न्यूट्रल हम सबको बनना है, बिहार राज्य को बनना है 2040 तक और पूरे भारत को नेट जीरो कार्बन लाना है 2070 तक, ऐसा हम सबका लक्ष्य है, ठीक है। तो इसमें अहम भूमिका निभाएगा ये सोलर ऊर्जा, जिसको बोलते हैं नवीकरणीय ऊर्जा, ठीक है। एक अनवीकरणीय ऊर्जा होता है, एक नवीकरणीय ऊर्जा होता है। ये जब मैं ज्योग्राफी पढ़ाऊंगा तो फिर मैं आपको अच्छे ढंग से समझाऊंगा, ठीक है। फिलहाल ग्यारह का आंसर हो गया थर्ड नंबर 2023।
चलिए ट्वेल्व नंबर है, पूरे बिहार में सबसे ज्यादा वार्ड संख्या किस नगर निगम का है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर आरा नगर निगम, दूसरा भागलपुर नगर निगम, तीसरा गया नगर निगम, चौथा पटना नगर निगम। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा बारह का चार नंबर पटना नगर निगम। अब पटना नगर निगम में टोटल वार्ड का जो संख्या है वो है 75, ठीक है, तो इसे भी आप याद रखें। चलिए थर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। थर्टीन नंबर है, टीबी को पूरी तरह से खत्म करने का लक्ष्य बिहार सरकार का किस वर्ष तक है? टीबी हो गया ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है, तो आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 2030, दूसरा है 2025, तीसरा है 2035, चौथा है 2024। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तेरह का सेकंड नंबर 2025, ठीक है। तो बिहार सरकार टीबी को पूरी तरह से खत्म कर देगी 2025 ईस्वी तक, ठीक है, यानी दो, दो साल के बाद। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेशन अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों के साथ शेयर करें। फिलहाल 14 नंबर क्वेश्चन है, 60वीं नेशनल रोलर स्केटिंग चैंपियनशिप में बिहार के सानवी चौहान ने कौन सा पदक जीता? आपके ऑप्शन है स्वर्ण पदक जिसको गोल्ड मेडल बोलते हैं, दूसरा है ब्रॉन्ज मेडल, तीसरा है सिल्वर मेडल, चौथा कोई नहीं, ठीक है। तो 14 का सही आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट नंबर स्वर्ण पदक, ठीक है। तो 14 का आंसर हो गया फर्स्ट नंबर। चलिए 15 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए 15 नंबर है, बिहार राज्य का दूसरा चिड़ियाघर तथा पहला जैव विविधता पार्क किस जिले में मनाया जा रहा है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर भागलपुर, दूसरा पटना, तीसरा अररिया, चौथा आरा। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा 15 का थर्ड नंबर अररिया, ठीक है। तो अररिया में दूसरा चिड़ियाघर और पहला जैव विविधता पार्क मनाया जा रहा है। आपसे ऐसे भी प्रश्न पूछ सकता है कि बिहार में पहला जैव विविधता पार्क किस जिले में बनाया जा रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा अररिया, ठीक है। तो 15 का आंसर हो गया थर्ड नंबर। नेक्स्ट है, चलिए 16 नंबर हम सब देखते हैं। 16 नंबर है, बिहार राज्य का पहला मेगा टेक्सटाइल पार्क कहाँ मनाया जा रहा है? तो फर्स्ट ऑप्शन है पश्चिमी चंपारण, दूसरा पूर्वी चंपारण, तीसरा शिवहर, चौथा गोपालगंज। तो 16 का सही आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट नंबर पश्चिमी चंपारण, ठीक है। पश्चिमी चंपारण में बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान भी है, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान, आप इसे भी याद रखें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। चलिए 17 नंबर क्वेश्चन है, विद्युत ऊर्जा के आदान प्रदान के लिए बिहार सरकार ने किस देश के साथ समझौता किया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर भूटान, दूसरा चीन, तीसरा बांग्लादेश, चौथा नेपाल। तो बिहार से सटा एकमात्र देश का बॉर्डर है, इंटरनेशनल बॉर्डर जिसको बोलते हैं नेपाल देश का बॉर्डर लगा हुआ है बिहार के साथ, तो इसलिए 17 का सही आंसर हो जाएगा फोर नंबर नेपाल, ठीक है। तो Nepal is the right answer. यहाँ का मुद्रा का नाम है रुपया और यहाँ की कैपिटल है काठमांडू, ठीक है, इसे भी आप याद रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए 18 नंबर हम सब देखते हैं। बिजली से जुड़ी सभी समस्याओं का घर बैठे समाधान हेतु बिहार ऊर्जा विभाग ने कौन सी ऐप लॉन्च किया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर संजीवनी ऐप, दूसरा सुविधा ऐप, तीसरा हीट कोविड ऐप, चौथा अनमोल ऐप। तो 18 का सही आंसर हो जाएगा आपका सेकेंड नंबर सुविधा ऐप, ठीक है। तो सुविधा ऐप के तहत आप बिजली से जुड़ी सभी समस्या का समाधान घर बैठे कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो गया सेकेंड नंबर 18 का दूसरा सुविधा ऐप। चलिए बढ़ते हैं 19वें प्रश्न की ओर। चलिए 19वां क्वेश्चन देखते हैं हम सब। कबीर कोहिनूर सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मधु कांकरिया, दूसरा निशी कुमारी, तीसरा बबीता गुप्ता, चौथा प्रोफेसर सुधा सिन्हा। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा 19 का 4 नंबर, ठीक है। प्रोफेसर सुधा सिन्हा जी को कबीर कोहिनूर सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है, ठीक है। चलिए आज के करंट अफेयर्स का यानी Bihar current affairs set 4 का आखिरी प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 20, फिर वीडियो का अंत करेंगे, ठीक है। चलिए 20 नंबर हम सब देखते हैं। बिहार के किस जिले में मंदार पर्वत को मोर अभ्यारण्य क्षेत्र बनाने की पहल शुरू की गई है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मुंगेर, दूसरा भागलपुर, तीसरा बांका और चौथा गया। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा 20 का थर्ड नंबर बांका, ठीक है। तो ये जो मंदार पर्वत है ये बौसी में है और यहाँ पे ये पर्वत इसे नहीं बोला जा सकता है क्योंकि ये सब पठारी क्षेत्र में आता है। और पठार का एग्जाम्पल ये है कि जिसका ऊंचाई लगभग 800 मीटर से कम का रहता है वो पठार कहलाता है, और 800 मीटर से अधिक का रहता है वो फिर पर्वत या पहाड़ कहलाता है, ठीक है। वैसे बोलने का तो मंदार पर्वत बोल देते हैं पर ये एक्चुअली में पठार है, ठीक है। तो मंदार पर्वत को मोर अभ्यारण्य क्षेत्र बनाने का पहल शुरू किया गया है, कहाँ पे? तो बांका में, और बांका में कहाँ पे? तो बौसी में, इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, क्योंकि बीपीएससी आजकल बहुत डीप पूछ रहा है तो मैं जहां जहां जरूरत पड़ेगा मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। चलिए 20 का सही आंसर हो गया थर्ड नंबर। तो ये हो गया बिहार करंट अफेयर्स का सेट नंबर 4। आपको कैसी लग रही है मेरी वीडियो? वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज रिक्वेस्ट करता हूँ थोड़ा सा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें और एक लाइक कर दें, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ही मेहनत लगता है एक एक वीडियो बनाने में। बस आपकी थोड़ी सी सपोर्ट की आवश्यकता है। आप अगर सब्सक्राइब कर देंगे तो मोटिवेशन बना रहता है और फिर अच्छा अच्छा वीडियो और बनाने का मन करता है, ठीक है। चलिए इसी नोट के साथ वीडियो का समाप्त करते हैं और तब तक के लिए थैंक यू. चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देंगे, ठीक है, ठीक है। तो thank you so much, take care and bye bye.